गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आपको व्याकरण का पाठ 21 कराएँगे। पाठ 20 तक हमने आपको हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम तक करा दिया था। अब हम आपको कराएँगे पाठ 21 है ना? तो पाठ 21 क्या है? समरूपी भिन्नार्थक शब्द, जो सुनने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन उनके अर्थ अलग होते हैं। हिंदी में अनेक ऐसे शब्द हैं जिनका उच्चारण एक दूसरे से बहुत मिलता है, पर उनकी वर्तनी में काफ़ी अंतर होता है, जिसके कारण उनके अर्थ में बहुत अंतर आ जाता है। ये शब्द ही समरूपी भिन्नार्थक कहलाते हैं। भाषा ज्ञान के लिए समरूपी भिन्नार्थक शब्दों से परिचय अवश्य होना चाहिए। जैसे धोबी कपड़े पर स्त्री कर रहा, स्त्री कर रहा है और स्त्री खाना बना रही है। दोनों सुनने में एक जैसे आ रहे हैं ना, स्त्री और स्त्री, लेकिन इनके मीन अर्थ अलग हैं। इन दोनों वाक्यों में स्त्री शब्द कपड़े प्रेस कपड़े प्रेस करने के लिए व स्त्री शब्द महिला के लिए प्रयुक्त किया गया है। स्त्री और स्त्री शब्द सुनने में समान लगते हैं, लेकिन दोनों के अर्थ में अत्यधिक भिन्नता है। इसीलिए हमें शब्दों का प्रयोग उनके अर्थ के आधार पर सोच समझकर करना चाहिए, है ना? इनका प्रयोग सोच समझकर करना चाहिए। ऐसे ही कुछ शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़िए जो पढ़ने, जो बोलने व सुनने में काफ़ी समान प्रतीत होते हैं, लेकिन अर्थ के आधार पर काफ़ी भिन्नता रखते हैं। जैसे अन्न अन्न और अन्य। अन्न माने अनाज होता है और अन्य मतलब दूसरा। अनल और अनिल, अनल माने आग, अनिल माने हवा। अपेक्षा, उपेक्षा। अवलंब, अविलंब, है ना? आदि, आदि। और और। थोड़ा थोड़ा सा अंतर है, जरा जरा सा वर्तनी मात्राओं का अंतर है, लेकिन इनके मीनिंग बिल्कुल अलग है। इस तरह से ये शब्द आपको पढ़ लेना है, इस टेबल को पढ़ना है, थोड़े थोड़े अंतर वाले हैं, इनको आप पढ़ लेना है आपको। अब निम्नलिखित समान लगने वाले शब्दों के अंतर वाक्य बनाकर स्पष्ट कीजिए। अनल और अनिल। अनल गर्मियों में खेतों में बहुत अनल लग लग जाती है, या अमेरिका के वनों में अनल लगी हुई है। अनल मतलब आग और अनिल मतलब हवा। आज बहुत सुंदर अनिल चल रही है, है ना। अब ग्रह और ग्रह, ग्रह मतलब वो ग्रह नक्षत्र जो होते हैं, कुल नव ग्रह होते हैं, या सूर्य ग्रहों में एक है, नव ग्रहों में एक है। और ग्रह, ग्रह आज मेरे घर का, आज मेरा गृह प्रवेश है।
है ना? भुवन और भवन। भुवन माने क्या होता है? भुवन होता है संसार और भवन मतलब मकान। तो भुवन भुवन राजा राम सारे भुवन के स्वामी थे और भवन हम अपने भवन में रहते हैं या मेरे घर का नाम मंगल भवन है। हम्म, कपट और कपाट। कपट मतलब मन में गंदे विचार, कपट मतलब होता है गलत बात होना, है ना? और कपाट मतलब दरवाज़ा। कपट का मतलब होता है छल कपट जो होती है, धोखाधड़ी करना, वो होता है कपट। तो हमें किसी से कपट नहीं करना चाहिए। और तेज हवा चल रही है, कपाट बंद कर दो, ये वाक्य में प्रयोग हो गए। अब इसको छोड़ दो, ये अनुच्छेद में से कहाँ छांटेंगे, परीक्षा में भी नहीं आ पाएगा। अब समरूपी भिन्नार्थक शब्दों से आप क्या समझते हैं, इसका ये है देखो, हिंदी के ऐसे अनेक शब्द जिनका उच्चारण एक दूसरे से बहुत मिलता है पर उसकी वर्तनी में काफ़ी अंतर होता है, जिसके कारण उनके अर्थ में अंतर आ जाता है। ये शब्द ही समरूपी भिन्नार्थक कहलाते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ये लिखना है परिभाषा। हिंदी में अनेक शब्द ऐसे हैं नहीं, हिंदी में अनेक ऐसे शब्द जिनका उच्चारण यहाँ से लेकर समरूपी भिन्नार्थक कहलाते हैं, यहाँ तक, ठीक है। पहले का उत्तर। और दूसरे प्रश्न का उत्तर है, अब बस एक ही प्रश्न है। दूसरा है, रिक्त स्थानों में समरूपी भिन्नार्थक शब्द भरिए। आज मेरा परीक्षा परिणाम और परिमाण, क्या लिखेंगे? परिणाम। परिणाम मतलब नतीजा, परिणाम घोषित होना है। दीपक और दीपांश दोनों भाइयों की बहुत मिलती है, सकल और शक्ल। शक्ल, शक्ल होती है, हैं, बहुत शक्ल भरेंगे। अब यह है झरनों का नीर और नीड़, क्या है? नीर, नीर मतलब पानी, नीर भरेंगे यहाँ, पहला वाला नीर, यहाँ आप निशान भी लगाएंगे, यहाँ भरते भी जाएंगे। कृष्ण यमुना नदी के पर बंसी बजाया करते थे, कुल पर और कूल पर। कहाँ बजाते थे? कूल, कूल मतलब यमुना नदी के किनारे। मैंने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया, गृह, दूसरा वाला गृह, गृह होता है ये, इसको गृह बोलते हैं, इसको गृह है ना। तो ये, ये गृह कार्य है ना, ये कूल, ये नीर, और पीछे क्या है?
शक्ल और परिणाम, ठीक है? ये आपके हो गए। अब इस, अब सही जोड़ी बनाना है। निम्न कालम का सही, काल, निम्न कालमों का सही मिलान कीजिए। दिन, लक्ष्य और लक्ष्य, ये लक्ष्य और लक्ष्य इसको मिलाएँगे लाख से, नहीं दिन और दीन को मिलाएँगे, दिन और दीन इसको मिलाएँगे किससे? दिन, ये इससे, है ना, दिवस और गरीब, दीन माने गरीब, दिन माने दिवस। लक्ष्य और लक्ष्य को मिलाएँगे ये लाख और उद्देश्य दूसरे से। मात्र और मात्र, केवल और माँ से, तीसरे को इससे मिलाएँगे। मूल और मूल्य, ये मूल और मूल्य, ये आधार और कीमत, मूल मतलब आधार और मूल्य मतलब कीमत। शर और सर, शर माने बाण होता है तीर, और सर माने तालाब, ठीक। सकल और शक्ल, सकल मतलब सब और शक्ल मतलब सूरत, इसको सबसे अंतिम वाले से मिलाएँगे। अन्न और अन्य, ये अनाज और दूसरा से मिलाएँगे। और और, और मतलब तरफ और, और मतलब अन्य। और कूल, कुल और कूल, कुल मतलब वंश, नहीं कुल मतलब, कुल मतलब वंश, हाँ वंश, और कूल मतलब किनारा। तो कूल और कुल को किससे मिलाएँगे? वंश और किनारा से। तो ये आपकी हो गई मैच द पेयर. अब दूसरा पार्ट पढ़ेंगे हम इसका, मुहावरे। मुहावरे शब्दों का ऐसा समूह जो विशेष अर्थ रखता हो और केवल बोलचाल की भाषा में प्रयुक्त होकर बात के अर्थ को प्रभावी बनाता है, मुहावरा कहलाता है। ये आपका पहले वाले प्रश्न का वो शब्द वो हो जाएगा परिभाषा। यह अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है अभ्यास। लोक जीवन में मुहावरों का बड़ा महत्व है। आम जनता द्वारा बोलचाल की भाषा में इस प्रकार बोले जा, बोले जा, जाते हैं कि इनके प्रयोग द्वारा बड़ी सुंदर और चमत्कारपूर्ण अर्थ व्यंजना की जाती है। मुहावरों को सदा भावों द्वारा समझना चाहिए। जैसे आँखें दिखाना, आँख हम सभी दिखाते हैं जब हम गुस्से में होते हैं, अर्थात आँखें दिखाना का अर्थ है गुस्सा होना।
आँख हम तभी दिखाते हैं जब हम गुस्से में होते हैं। आँखें दिखाना का अर्थ होना मतलब गुस्सा होना। चित्रों के आधार पर मुहावरों को समझने का प्रयास कीजिए। पेट में चूहे दौड़ना, पेट में चूहे दौड़ना मतलब क्या हो रहा है, इसके पेट में चूहे दौड़ रहे हैं मतलब इसको बहुत तेज भूख लग रही है। अब ये क्या है, हवा में उड़ना। हवा में उड़ना मतलब अपने सफल होने पर घमंड करना, है ना। अब है इन प्रचलित मुहावरों को और उनके वाक्यों को, मुहावरे और उनके वाक्य प्रयोग देखिए। इनको आपको पढ़ना है, सारे मुहावरे ये वाले पढ़ना है, इनके अर्थ पढ़ना है और वाक्यों में प्रयोग भी करना है। वाक्यों में प्रयोग आप दूसरे भी कर सकते हैं उसी, लेकिन उससे मिलते जुलते होना चाहिए, मतलब उसका प्रयोग जल्दी सही होना चाहिए। अंग अंग ढीला होना, जैसे अंधेरे घर का उजाला का मतलब एकमात्र पुत्र, है ना। सात्विक अपने माता पिता के लिए अंधेरे घर का उजाला है, है ना। इसी तरह से कोई सा भी कोई सा भी वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं आप लोग। तो इसको पूरे को आपको बहुत ध्यान से पढ़ लेना है और इनके अर्थ भी पढ़ लेना है बहुत ध्यान से, ठीक है। अब हम इसको ये यहाँ तक करना है, चालीस मुहावरे दे रखे हैं आपके, तो चालीस को आपको पढ़ना है। अब हम इसको एक्सरसाइज कराएंगे। उपयुक्त मुहावरों द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आज तो इतनी गर्मी है कि लगता है जैसे आकाश से अंगारे बरस रहे हैं। इतनी गर्मी है कि आकाश से अंगारे बरस रहे हैं, ये लिखेंगे। पहले में अंगारे बरस रहे हैं। दूसरे लोग तारीफ करें तभी कुछ बात है, नहीं तो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना बनने से कुछ नहीं होता। अपने तो दे ही रखा है इसमें, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने से कुछ नहीं होता, ठीक है। तीसरा, चोर पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर भाग गया। धूल झोंक कर, तो पहले में अंगारे बरस रहे हैं, दूसरे में मुंह मियाँ मिट्ठू बनना और तीसरे में धूल झोंक कर भाग गया। अब है यह, हम यह मान ही नहीं सकते कि आपकी कुछ गलती नहीं थी, बल्कि हम तो यह मानते हैं कि ताली एक हाथ से नहीं बजती। नहीं बजती ना ताली एक हाथ से, हमेशा दोनों हाथ से, मतलब दोनों तरफ से गलती है। अब निम्नलिखित मुहावरों को वाक्यों में प्रयोग कीजिए। पापड़ बेलना, इसका क्या होगा, परीक्षा में पास होने के लिए हमें बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। पापड़ बेलना मतलब कठिन परिश्रम करना। अंगूठा दिखाना मतलब अंगूठा दिखा देना मतलब क्या करना होता है, ए, मतलब अपना उस समय जिम्मेदारी से हट जाना एकदम से। ए, पहले राम ने मे, मेरी सहायता करने के लिए कही और जब मैं उस जब मैंने राम से सहायता मांगी तो उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया, ऐसे लिखो।
अपना उल्लू सीधा करना, कोई भी नाम लिखो, जैसे सी, सीमा हमेशा अपना उल्लू सीधा करती है। सीमा मेरे पास आकर अपने, हमेशा अपना उल्लू सीधा करती है, करती रहती है। ठीक है, ये हो गए आपके वाक्यों में प्रयोग, मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग। अब है मुहावरों से आप क्या समझते हैं, तो ये आपको पहले ही बता दिया। ये ये सबसे आगे शब्दों का ऐसा समूह जो विशेष अर्थ रखता है और बोलचाल की भाषा में प्रयुक्त होकर बात के अर्थ को प्रभावी बनाता है, मुहावरा कहलाता है। ये आपको लिखना है। पहले का मीनिंग, पहले की हो गया परिभाषा। अब मुहावरा, मुहावरे दौर भाषा का प्रयोग करके आपस में बात कीजिए। ये तो आप, ये तो कहाँ होगा ही नहीं। तीसरा प्रश्न देखो, चित्रों से संबंधित मुहावरे लिखिए। पहला का है आटा दाल का भाव मालूम होना। इसमें लिखा रहता है आटा, इसमें होगा आटा दाल का भाव, ये दो आटे दाल का भाव चौदह नंबर, फोर्टी नंबर पर दे रखा है, आटे दाल का भाव मालूम होना। ठीक है, और ये क्या है, ईंट से ईंट बजाना, ईंट से ईंट बजाना, ईंट से ईंट बजाना मतलब लड़ाई करना। देखें ईंट से ईंट बजाना कहाँ है, ईंट, ये ईंट से ईंट बजाना नहीं, या, या नहीं, ये है ईंट से ईंट नहीं बजाना, ये है ईंट का जवाब पत्थर से, सिक्सटीन नंबर वाला है। ईंट का जवाब, ये ईंट है, ये पत्थर है, ईंट का जवाब पत्थर से देना। तीसरा है अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना। अब ये है ऊंट किस करवट बैठता है, ऊंट किस करवट बैठता है। ठीक है, ये हो गए आपके ये प्रश्न नंबर तीन, ऊंट किस करवट बैठता है। देखें ये कहाँ है, ऊंट किस करवट बैठता है, ये देखो ये ऊंट किस करवट बैठेगा, है ना। तो पहले मैं आपको फोर्टीन नंबर, चौदह नंबर का मुहावरा भरना है, दूसरे में सोलह नंबर का मुहावरा भरना है, तीसरा भरना है अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना, ये पैरों, ये छठवां नंबर अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, और चौथे में ऊँट, चौथे में भरेंगे अपन बाईस नंबर का मुहावरा। ठीक है, अब है, बस हो गया ये। और इसी तरह से जैसे मुहावरे होते हैं वैसे लोकोक्तियाँ होती हैं, ये कहावतें कहलाती हैं, है ना। इनको भी आपको ध्यान से पढ़ लेना है। अब इनके यहाँ पे एक्सरसाइज कराते हैं। निम्नलिखित लोकोक्तियों के अर्थ लिखिए। जैसी करनी वैसी भरनी, इसका अर्थ लिखना है केवल। जैसी करनी वैसी भरनी का ये पहले का, जैसा कार्य करोगे वैसा ही फल मिलेगा, ये पहले का, पहले प्रश्न का उत्तर पहली लोकोक्ति है। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, इसका दूसरे का अर्थ है नाच न जाने आंगन टेढ़ा, इसका ये चौथा नंबर वाला। दूसरे का अर्थ है स्वयं कार्य न आने पर दूसरों पर दोष, दूसरों को दोष देना। स्वयं कार्य न आने पर दूसरों को दोष देना, ये होता है नाच न जाने आंगन टेढ़ा। तीसरा है आम के आम गुठलियों के दाम, मतलब डबल फायदा लेना, दोहरा लाभ लेना। इसका कहीं है ये देखो, ये आम के आम गुठलियों के दाम, मतलब आम भी खा लिए और गुठलियों को भी बेच लिया तो उसकी कीमत मिल गई। तो ये दोहरा लाभ, इनके केवल अर्थ लिखना है हमको, वाक्यों में प्रयोग नहीं करना। दूसरा है निम्न वाक्यों को सही लोकोक्तियों द्वारा पूरा कीजिए। अब यहाँ पर ये दे रखा है, इनकी लोकोक्ति लिखना है। लाला जी ने सारी उम्र परोपकार करने में बिताई, अब उनके बुढ़ापे में हर व्यक्ति उनकी सहायता करता है, तभी तो यह कहा जाता है कि जैसा बोगे जैसी करनी वैसी भरनी, है ना, जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी भरनी, ये यहाँ पे आएगा। रूपेश ने अपनी गलत हरकतों से पूरी कक्षा का नाम बदनाम कर दिया, इसे कहते हैं एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है। ये देखो, ये एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। दूसरे में ये लिखना है, पहले में ये जैसी करनी वैसी भरनी है, ठीक है। तो इसमें इसमें जैसी करनी वैसी भरनी और दूसरे में एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है। लोकोक्ति से आप क्या समझते हैं? इसकी इसकी परिभाषा ये है, लोकोक्ति अर्थात लोक प्लस उक्ति, जिसका अर्थ है लोक में बोले जाने वाली उक्ति। इसे हम कहावत या प्रचलित बात भी कहते हैं। तो लोकोक्ति से आप क्या समझते हैं, यहाँ तक लिखेंगे हम। लोकोक्ति अर्थात लोक प्लस उक्ति, जिसका अर्थ है लोक में बोल बोली जाने वाली उक्ति, यहीं तक लेंगे केवल लोकोक्ति का अर्थ। पहले का ये है उत्तर, है ना? अब दूसरे का उत्तर है, लोकोक्तियों का प्रयोग हम अपनी बातचीत को सुंदर लोकोक्ति का प्रयोग कर अपनी बातचीत को सुंदर रूप दीजिए। ये तो करके देखना पड़ेगा, है ना? तो ये तो इसको नहीं कर पाएँगे हम। अब ये है सही या गलत का चिन्ह लगाना है। निम्न लोकोक्तियों अर्थ के सही विकल्पों का चयन कर उन पर सही का चिन्ह लगाना है। एक मछली सारे तालाब को गंदा कर दे, कर देती है। इसका मीनिंग क्या होगा? एक गलत व्यक्ति दूसरों को भी बदनाम कर देता है, मछली से पानी गंदा हो जाता है, गंदी मछली को तालाब में नहीं रखना चाहिए। इसका अर्थ होगा पहला वाला, एक गलत व्यक्ति दूसरों को भी बदनाम कर देता है। इस पे निशान लगाएँ सही का। दूसरा है, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। समय निकल जाने पर पछना, पछताना व्यर्थ है। चिड़िया के सामने पछताना नहीं चाहिए। पछतावा करने का चिड़िया पर कोई असर नहीं होता। इसका भी पहला ही उत्तर है, समय निकल जाने पर पछताना व्यर्थ है। ठीक है। अब तीसरा है, दूध का दूध पानी का पानी का अर्थ है दूध में से पानी निकालना, दूध में पानी मिलाना। तीसरा है निष्पक्ष न्याय। निष्पक्ष न्याय तीसरे का उत्तर होगा, इसका होगा निष्पक्ष न्याय, तीसरा वाला। तो पहले में क, दूसरे में भी का और तीसरे में गा। ठीक है, ये हो गया आपका पाठ बाईस और तेईस हो गया, है ना। अब पाठ चौबीस, चौबीस करेंगे, इक्कीस बाईस तेईस पढ़ ली हमने, है ना। संवाद, संवाद लेखन है ये, मतलब दो व्यक्तियों की आपस की बातचीत को हम संवाद कहते हैं। जैसे देखो ये लिखा है, जब हम अपनी बात किसी दूसरे तक पहुंचाते हैं और किसी दूसरे की बात को समझने की चेष्टा करते हैं तो इसे हम, तो शब्दों व वाक्यों का जो आदान प्रदान होता है वही संवाद कहलाता है। दोनों आपस में दो लोगों की बातचीत को संवाद कहते हैं। हम्म। किसी से भी बातचीत हम कई रूपों में करते हैं, प्रत्यक्ष रूप में आमने सामने बैठकर, टेलीफोन पर एक दूसरे की बात सुनकर, और आजकल के अति अति आधुनिक माध्यम कंप्यूटर पर इंटरनेट द्वारा करते हैं ना। तीनों अवस्थाओं में हम पाते हैं कि यदि कोई भी विचार हम लिखित रूप में प्रस्तुत करते हैं तो शब्दों व भाषा का मानक अर्थात शुद्ध रूप प्रस्तुत करते हैं। जैसे करते हैं, संवाद लेखन का एक नमूना देखिए। आपके विद्यालय की टीम फुटबॉल मैच में प्रथम आई। इस विषय पर नेहा और जतिन की होने वाली बातचीत को संवाद लेखन के रूप में देखिए। जतिन, नेहा क्या तुम्हें मालूम है कि हमारे विद्यालय की टीम ने मॉडर्न विद्यालय की फुटबॉल टीम को हरा दिया? नेहा, सच? यह तो बहुत खुशी की बात है। क्या तुम मैच देखने गए थे? जतिन, हाँ मैं दे मैं मैच देखने गया था। नेहा, हमारी टीम में सबसे अच्छा कौन खेला? जतिन, सबसे अच्छा हमारा मित्र राहुल खेला।
उसी के कारण हमारी टीम जीती है। हमारी टीम को स्वर्ण पदक भी मिला है। नेहा, देखना, कल प्रधानाचार्य प्रार्थना सभा में भी पूरी टीम को पुरस्कृत करेंगे। तो ये जब हमारी टीम जीती तो ये सम, उस स्कूल की टीम जीती तो ये दो बच्चों के बीच में संवाद हुआ, नेहा और जतिन के बीच में। तो यही आपस की बातचीत को हम संवाद ले कहते हैं ना, संवाद। अब डॉक्टर और मरीज के मध्य संवाद को पूरा कीजिए। डॉक्टर साहब, मरीज और डॉक्टर के बीच में हो रही बात। कहिए श्रीमान बंसल, आपको क्या हो गया है? तो श्रीमान बंसल बोले, मुझे बुखार आ गया है। डॉक्टर, ऐसा कब से? बंसल, श्रीमान बंसल, एक सप्ताह से। डॉक्टर, आपको खून की जांच भी करना, करवानी पड़ेगी। श्रीमान बंसल, ठीक है, मैं पैथोलॉजी से खून की जांच करवा कर, करवा लूँगा। डॉक्टर, मैंने दवाइयाँ लिख दी हैं, समय पर खाते रहिए और तीन दिन के बाद फिर दिखाइए, लेकिन खून की रिपोर्ट अब से पहले लिखा दिखाना। ठीक है, धन्यवाद, है ना। इस तरह से आपको ये संवाद मतलब आपस की बातचीत को हम संवाद कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया संवाद लेखन। अब ये इतना आपको इसमें से यहीं तक आपको परीक्षा में ये इसकी इसकी तैयारी हो गई। इसके अलावा फिर वो भी होगा निबंध लेखन, और वो हम आपको एक्सरसाइज में वो करवाएंगे। उसमें निबंध लेखन कौन सा आएगा, और परीक्षा प्रार्थना पत्र तो आपको मालूम ही है ना, प्रार्थना पत्र कौन सा आ सकता है। छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र तो आपसे बनता ही है। भाई की शादी में जाने के लिए छुट्टी प्रार्थना पत्र मांगाई, भाई की शादी में जाने के लिए या घूमने जाने के लिए। और एक होता है वो उसके लिए छात्रावास में रहते हुए पिताजी से रुपए मंगवाने के लिए पत्र लिखना, है ना। तो इस तरह से आपको ये करना, और नेक्स्ट पीरियड में हम आपको बता देंगे और पत्र बता देंगे, और एक एक दो निबंध भी आप लोग पढ़ते रहना, है ना। फिर निबंध हम आपको बताएंगे, ठीक है। Okay, good day.